हमने सुना है कहानियों में कि सचिन तेंदुलकर के पिता का निधन हुआ, वो यहाँ आए भारत वापस इंग्लैंड से और फिर वापस गए और फिर सेंचुरी मारी उन्होंने।
जी जी जी
विराट कोहली के बारे में हमने कई एक्टर्स के बारे में, प्लेयर्स के बारे में, परफॉर्मर्स के बारे में सुना है। पर जब आपका ये प्रसंग हमारे सामने आया कि आपकी पत्नी का प्रसव के दौरान देहांत हो गया, आप उन दिनों अंधेर नगरी कर रहे थे नाटक, उसके बारे में बताएंगे आप?
जी हम्म। देखो, वो उम्र एक ऐसी उम्र होती है कि जिसमें आदमी इमोशन ढोने के काबिल नहीं होता है। पंद्रह बीस साल की, चाहे लड़का हो चाहे लड़की हो, तो हार्मोन्स जो होते हैं वो एक ऐसी दहलीज पे होते हैं जहाँ पे अच्छा बुरा वो सोचने की ताकत होती नहीं है, और इन इन्फीरियॉरिटी कॉम्प्लेक्स होता है कि हमें कौन से फील्ड में काम करना है। जब हम ऑर्डिनेंस क्लोथिंग फैक्ट्री में हमारा ये अप्रेंटिस में एक सिलेक्शन हो गया था, तो गांव में ये चर्चा का विषय बन गया था कि ये लड़का जो है पहली बार सबसे कम उम्र का लड़का ऑर्डिनेंस क्लोथिंग फैक्ट्री में भर्ती हो गया। तो आपको पता है कि पिताजी के पास बहुत काम हो जाते हैं, रिश्तेदारों के पास बहुत, तो सबसे पहले का क्या काम होता है कि अगर सर्विस लग गई या लड़का खड़ा हुआ तो शादी हो जानी चाहिए। बीस साल की उम्र में, आज जो पच्चीस साल छब्बीस साल मानी जाती है, उस समय आपको भी याद होगा कि वो बीस साल अगर का लड़का हो गया तो बीस साल अठारह साल के बाद में लोग बोलते थे कि यार बच्चा बड़ा हो गया, शादी क्यों नहीं कर रहे हो। पिताजी ने शादी कर दी थी, पिताजी के आदेश को हमने स्वीकार कर लिया था। लेकिन मुझे ये बात नहीं मालूम थी कि एक साल बाद में, मैं तो शाहजहाँपुर उस समय पढ़ाई कर रहा था कि मकान बनवाएंगे, फिर उसके बाद में सर्विस लग जाएगी अभी तो फिर मतलब सब सेट हो जाएगा। लेकिन वो सब एक साल बाद में वो हमारी बिटिया का जन्म हुआ और पंद्रह मिनट बाद पता नहीं क्या हुआ, मैं था भी नहीं, मैं शाहजहाँपुर में था। और उससे पहले वाइफ ने बोला कि अभी सात दिन, डॉक्टर ने बताया है कि अभी सात दिन शायद नहीं है, सात दिन के बाद ही डिलीवरी होगी। तो चूंकि पिताजी थे, माताजी, घर पे हम संयुक्त फैमिली में रहते हैं, हमारे घर में
कितनी उम्र थी आपकी?
I think कितनी उन्नीस साल, सेवेंटी वन और नाइन्टी, उन्नीस साल और नाइन्टी वन में ये है तो बीस साल के थे। तो अबोध ही थे। और उस तरी तो वो पता लगा कि कल तो इससे मिल रहे थे, अभी कंधे पे लेके जा रहे हैं। अब वो छोटी बच्ची समझ में नहीं आया, मतलब आंखें बंद हो गई। लेकिन thanks to my family कि कभी मुझे महसूस नहीं हुआ कि बच्ची हमने पैदा की है या बच्ची की माँ नहीं है। मेरी माँ, मेरी भाभी, हम लोग जॉइंट फैमिली हैं, उसको बहुत लाड़ प्यार में पाला। और जैसे फिर तेरह साल बाद, असल में नाइन्टी वन और दो हज़ार में जंगल रिलीज हुई, तब तक हम सारी ट्रेनिंगें, फिर हमने शादी के बाद पूरी बी एन ए किया, NSD की, फिर उसके बाद में तीन साल जाके टेलीविज़न और ये पूरी अलग अलग सब जितनी भी, जब हमारी जंगल दो हज़ार में रिलीज़ हो गई फिर हमने जब सेटल होने लगे कि अब क्या किया जाए, तो उस समय I was thirty one I think, तब हमने हमें ये राधा मिली और राधा कनाडा में द- 2001 में हम शूटिंग करने गए पहली बार द हीरो की शूटिंग में।
कनाडा में शूट के लिए गए थे आप?
वहाँ पे राधा जब मिली तो हम लोग एक साल एक दूसरे को जान पहचान में रहे। 2003 में हमने शादी की, दोनों परिवारों की मतलब रजामंदी पे, क्योंकि हम दोनों ने पहले ये बात की थी कि देखो शादी सिर्फ लड़का लड़की नहीं है, दो परंपराओं का मिलन है, एक मतलब उत्तर एक दक्षिण, दो परिवारों का मिलन है। तो आपको अगर मेरा सब एक्सेप्ट है, मुझे आपका सब एक्सेप्ट है, तब आई थिंक बहुत आसानी है जीने में।
हम्म।